नमस्कार साथियों, स्वागत है सभी मित्रों का, सभी साथियों का amritkripa academy के इस ऑनलाइन डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। मैं प्रवीण राठौड़ एक बार फिर से आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, हम पढ़ रहे थे राजस्थान के लोक देवता, जिसमें हमने पहले पार्ट में लोक देवताओं का बेसिक पढ़ा और लोक देवता रामदेव जी के बारे में अध्ययन किया था। आज की इस क्लास में दोस्तों हम उसी पार्ट को, हम लोक देवताओं के नेक्स्ट पार्ट को आगे बढ़ाते हैं और चलिए करते हैं शुरुआत। दोस्तों आज लोक देवता नेक्स्ट आपके हैं पाबूजी राठौड़। रामदेव जी के बाद में दोस्तों नेक्स्ट लोक देवता आपके हैं पाबूजी राठौड़। चर्चा करते हैं। देखिए, सबसे पहले तो मैंने आपको बताया था जिस लोक देवता को पढ़ेंगे हम उस लोक देवता के उपनाम देखेंगे। जैसे पिछले पार्ट में रामदेव जी के उपनाम आपने पढ़े थे, रामसा पीर, पीरों के पीर, रूणी चिराधनी, लीले घोड़े वाले बाबा, कुष्ठ रोग का निवारक देवता, सांप्रदायिक सद्भाव का देवता। उसी प्रकार पाबूजी राठौड़ के क्या-क्या उपनाम है देखिए दोस्तों। पाबूजी के उपनाम देखिए, ये दोस्तों गोरक्षक देवता थे। गायों की रक्षा करते हुए ही इन्होंने अपना जीवन दांव पर लगाया था, जिसकी चर्चा हम आगे स्टोरी में करेंगे। तो एक तो हो गया इनका उपनाम गोरक्षक देवता, ठीक। इनका सबसे फेमस, सबसे लोकप्रिय उपनाम है ऊंटों के देवता, जो बार-बार एग्जामों में पूछा गया, एग्जामों में ऊंटों के देवता पाबूजी। सबसे पहले ऊंट लाए थे पाबूजी, ठीक है। इसके बाद में दोस्तों आगे देखिए, प्लेग रक्षक देवता, प्लेग रक्षक देवता। प्लेग दोस्तों एक रोग होता है चूहे के काटने से। पाबूजी के समय में ये प्लेग रोग भयंकर विकराल रूप ले चुका था और बड़े-बड़े जो उस समय के एमबीबीएस डॉक्टर थे वो भी इसका इलाज नहीं ढूंढ पाए थे। तो पाबूजी ने इस प्लेग रोग का है वो इलाज किया था दोस्तों उस समय में।
तो प्लेग रोग के इलाज के रूप में इन्होंने आयुर्वेद का पता लगाया था एक प्रकार से, अतः इन्हें कहते हैं प्लेग रक्षक देवता। इन्हें ही दोस्तों कहते हैं हाड़ फाड़ के देवता। क्या कहते हैं? हाड़ फाड़ के देवता भी दोस्तों इन्हें ही कहते हैं। तो <clears throat> गोरक्षक देवता, ऊंटों के देवता, प्लेग रक्षक देवता और हाड़ फाड़ के देवता दोस्तों है वो आपके किसको कहते हैं? पाबूजी राठौड़ को, जो बीच फेरों के बीच में चौथे फेरे में दोस्तों अपना जो गठजोड़ा है शादी का उसको फाड़ कर गए थे गायों को बचाने के लिए, वो हमारे लोक देवता है दोस्तों पाबूजी राठौड़। चलिए उपनाम हो गया। इसके बाद में देखिए गोरक्षक देवता, ऊंटों के देवता, प्लेग रक्षक, हाड़ फाड़ के देवता। अब पॉइंट आता है नेक्स्ट, जन्म। तो इनका जो जन्म है दोस्तों वो हुआ था आपके बारह सौ उनचालीस ईस्वी में। कब हुआ था? बारह सौ उनचालीस ईस्वी में। और आपको अगर विक्रम संवत में ज्ञात करना है दोस्तों तो विक्रम संवत में ज्ञात करने के लिए आप सत्तावन वर्ष ऐड कर देना। सभी लोक देवताओं में अगर मैं ईस्वी में लिखा रहा हूं आपको तो आप सत्तावन वर्ष ऐड कर देना, वो आपका आ जाएगा, इसका विक्रमी संवत में जन्म आ जाएगा। ठीक है, तो इसमें आप सत्तावन ऐड कर देना, देख लेना जो भी आपके बारह सौ छियासी वगैरह जो भी आते हैं। बारह सौ उनचालीस ईस्वी कोलूमंड, ये कोलूमंड कहां पड़ता है दोस्तों? कोलूमंड नगर पड़ता है आपके फलोदी तहसील में, और फलोदी तहसील आपके है जोधपुर में। तो इनका जन्म बारह सौ उनचालीस ईस्वी कोलूमंड जोधपुर में हुआ था पाबूजी का। मैंने आपको पिछले टॉपिक में बताया था कि चार लोक देवता अवतार हुए थे। रामदेव जी कृष्ण के अवतार थे, देवनारायण जी विष्णु के अवतार थे, वीर कल्ला राठौड़ शेषनाग के थे। तो दोस्तों पाबूजी राठौड़ है वो किसके अवतार थे? बताया था मैंने आपको। पाबूजी राठौड़ दोस्तों किसके अवतार थे? लक्ष्मण के अवतार, राम के भाई लक्ष्मण के अवतार माने गए हैं। और अवतारों में ये सबसे ज्यादा बार प्रश्न इसी लोक देवता का पूछा गया है। पेपर उठाकर देखना आप कि राजस्थान में अगर किसी देवता का अवतारों से संबंधित क्वेश्चन आया है तो सबसे ज्यादा यही पूछा गया है कि राजस्थान में लक्ष्मण का अवतार कौन सा देवता हुआ है, तो लक्ष्मण का अवतार दोस्तों वो पाबूजी पूजा गया है। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट, रामदेव जी में पढ़ा कि रामदेव जी अर्जुन वंशीय थे, तो पाबूजी राठौड़ है दोस्तों वो किसके वंशज माने गए हैं? तो मारवाड़ में राठौड़ वंश का संस्थापक कौन था दोस्तों? राव सिंहा। कौन था? राव सिंहा। तो उसी राव सिंहा के वंशज कौन है दोस्तों?
पाबूजी राठौड़। ठीक साहब, नेक्स्ट चर्चा करते हैं दोस्तों आगे। इनके पिता का नाम बताओ। पाबूजी के पिता का नाम धांधल जी राठौड़। कौन थे? धांधल जी राठौड़ है वो इनके पिताजी थे। ठीक है, इनकी माता का नाम क्या था? पाबूजी की माता का नाम दोस्तों कमला दे था। कौन थी? कमला दे है वो इनकी माता थी। और पत्नी, तो पत्नी का नाम, इनकी पत्नी थी सुप्यार दे। कौन थी दोस्तों? सुप्यार दे है, जिसे कई जगह फूलमदे भी लिखा गया है, फूलमदे भी इसी को कहा गया है, सुप्यार दे या फूलमदे। ये सुप्यार दे या फूलमदे दोस्तों ये भी अमरकोट की थी। जिस प्रकार आपने पढ़ा था रामदेव जी की पत्नी अमरकोट के सोडा राजपूत दल्ले सिंह की बेटी थी, तो ये अमरकोट के सोडा राजपूत सूरजमल या सूरज सिंह की बेटी थी। तो अमरकोट पाकिस्तान के, अमरकोट के सोडा राजपूत, सोडा राजपूत सूरज सिंह या सूरजमल की बेटी कौन थी? सुप्यार दे। ये देखो सामान्य परिचय पढ़ा है। एक बार वापस देखिए, पाबूजी के उपनाम गोरक्षक देवता, ऊंटों के देवता, प्लेग रक्षक देवता, हाड़ फाड़ के देवता। जन्म बारह सौ उनचालीस कोलूमंड जोधपुर में हुआ। किसके अवतार है? लक्ष्मण के। किसके वंशज है? राव सिया के। पिता है धांधल जी राठौड़, माता है कमला दे, पत्नी है सुप्यार दे या फूलम दे, जो अमरकोट के सोडा राजपूत सूरज सिंह, सूरज सिंह सूरजमल की बेटी थी। क्लियर हुआ? आगे चलते हैं। नेक्स्ट देखिए, अब देखते हैं दोस्तों आगे पाबूजी की एक छोटी सी स्टोरी, जिसमें हम देखते हैं कि पाबूजी किस प्रकार गायों की रक्षा करते हुए वीर गति को प्राप्त होते हैं। चलिए, पाबूजी के समय देखिए दोस्तों, नगर था, उस नगर का गांव का नाम था कोलूमंड। इसी कोलूमंड नगर में दोस्तों एक महिला रहती थी। महिला का नाम था दोस्तों देवली चारणी। कौन थी दोस्तों? देवली चारणी। देवली चारणी नामक महिला रहती थी दोस्तों। और देवली चारणी दोस्तों क्या चराती थी? ये गायें चराती थी। क्या चराती थी? गायें रखती थी। और दोस्तों इन्हीं गायों के बीच में देवली चारणी के पास एक सुंदर घोड़ी थी। सुंदर घोड़ी थी, घोड़ी का नाम था दोस्तों केसर कालवी। केसर कालवी, केसर कालमी, तो केसर कालवी जो घोड़ी है दोस्तों, ये केसर कालवी घोड़ी है वो किसकी थी? देवली चारणी की। और देवली चारणी के पास इन गायों के बीच में जो एक सुंदर घोड़ी थी दोस्तों, काले रंग की, ये घोड़ी इतनी सुंदर घोड़ी थी कि इस घोड़ी को देखने के लिए मारवाड़ के जागीरदार जो लोग हैं वो आसपास से 10-10 15-15 कोस से पैदल चलकर इस घोड़ी को देखने के लिए आते थे। इस घोड़ी की क्या विशेषता थी दोस्तों? एक तो ये घोड़ी है दोस्तों, जब भी गांव में कोई जो चोर वगैरह घुस जाते थे तो चोरों के घुसने पर या गो गायों का अपहरण करने वालों के गांव में अगर घुस जाते थे तो ये घोड़ी है वो हिन हिनाती थी। अगर गांव में कोई चोर घुस गया तो घोड़ी है दोस्तों, या किसी की गायों पर कोई आक्रमण कर रहा है तो इस घोड़ी की क्या विशेषता थी, ये घोड़ी अपने आप हिन हिनाती थी। तो ये इसकी एक अलग ही विशेषता थी इस घोड़ी की। तो अलग अलग मारवाड़ के जागीरदार आकर देवली चारणी से कहते हैं कि देवली, ये जो तुम्हारी सुंदर घोड़ी है वो घोड़ी हमें दे दे, बदले में तुझे कोई रकम पैसा चाहिए, धन चाहिए तो बोल। लेकिन देवली चारणी कहती है कि नहीं, मेरी इस घोड़ी को मैं किसी को नहीं दूंगी, मेरी इन गायों के बीच में ये एक ही तो मेरी सुंदर विरासत है, इस घोड़ी को मैं आपको क्यों सौंपूं, मैं मेरी घोड़ी को किसी को नहीं दूंगी। अब साहब, जब इतनी सुंदर कोई वस्तु, कोई घोड़ी अति अगर इतनी सुंदर होगी तो उसके चर्चे भी हैं, अपने आप आगे से आगे बढ़ते जाएंगे। तो इस घोड़ी के चर्चे पूरे मारवाड़ में फैल गए कि इतनी सुंदर घोड़ी है किसी महिला के पास। अब जागीरदारों ने इस बात को कहते हैं, यहां से कोलूमंड से थोड़ी दूरी पर एक नगर पड़ता है जायल। जायल के जागीरदार को जाकर यह बात बता दी कि कोलूमंड में किसी महिला के पास इतने सुंदर घोड़ी है। और जायल दोस्तों कहां पड़ता है? जायल पड़ता है दोस्तों नागौर में। कहां पड़ता है? नागौर में। जायल नागौर में पड़ता है दोस्तों। जायल नागौर का एक जागीरदार था, जागीरदार का नाम था दोस्तों जिंदराव खिंची। क्या था? जिंदराव खिंची। जायल नागौर का जागीरदार था दोस्तों जिंदराव खिंची। और जिंदराव खिंची को यह बात जाकर बता दी, जिंदराव खिंची को उन जागीरदारों ने जाकर बता दिया कि कोलूमंड में किसी महिला के पास इतनी सुंदर घोड़ी है। और ये जो जायल का जागीरदार है ना, ये रिश्ते में पाबूजी का लगता था बहनोई। क्या लगता था? बहनोई, जिज्जो लगता था, जीजा। पाबूजी की बहन थी पेमदे, उस पेमदे की शादी हुई थी किसके साथ? जिंदराव खिंची के साथ। अतः पाबूजी का रिश्ते में जिंदराव क्या हो गया? जीजा हो गया, बहनोई हो गया। अब जायल के जागीरदार को जब इस बात का पता चलता है तो जायल का जागीरदार है पहले पाबूजी के पास में आता है कि पाबूजी चलो और आपके कोलूमंड में इस देवली चारणी के पास चलो, किसी देवली चारणी महिला के पास इतनी सुंदर घोड़ी बताइए, उस घोड़ी को मैं लेकर आऊंगा। तो बाबूजी कहते हैं कि वो देवली है, वो देवली किसी को अपनी घोड़ी नहीं सौंपती है, वो घोड़ी आपको क्यों सौंपेगी, मैं तो आपके साथ नहीं जाऊंगा। अब जिंदराव है वो अपने साले पाबूजी से नाराज हो जाता है कि आप मेरे साथ चलो, आप मुझे वो घोड़ी दिलाकर लाओ, मैं पैसे वाला हूं, मैं रुपए दे दूंगा बदले में। तो पाबूजी ने कहा कि लोग सारे जागीरदार आकर चले गए, वो किसी को नहीं दे रही है, आपको क्यों दूंगी। तो जिंदराव इस देवली के पास आता है। देवली के पास आकर कहता है कि देवली तुम्हारी सुंदर घोड़ी है, वो मुझे दे दे, बदले में रुपया धन ले ले तू। देवली मना कर देती है कि ठीक है पावना, आप आए हो हमारे कोलूमंड में चलकर, तो आप चाय वाय पी लो, आराम करो, लेकिन मैं घोड़ी किसी को नहीं दूंगी। आपसे पहले भी कितने जागीरदार आकर चले गए, आप हमारे पावना है, यहाँ पर आए हो, ठीक है, आपका मान सम्मान करते हैं, लेकिन घोड़ी आपको मैं नहीं दूंगी, मैं किसी को नहीं सौंपूंगी मेरी घोड़ी। इन गायों के बीच में एक ही तो सुंदर विरासत है, मैं आपको मेरी घोड़ी क्यों दूं। अब जाहिल का जागीरदार हो गया नाराज, और नाराज होकर देवली के साथ थोड़ा सा विवाद हो जाता है। देवली से कहता है कि देवली देख, जिस चीज पर, जिस वस्तु पर, जिस पर मैं एक बार मन बना लेता हूं वो मैं लेकर ही रहता हूं। अब मैं आपको ये एक प्रकार से चेतावनी दे रहा हूं कि या तो ये घोड़ी मुझे दे दो, अन्यथा मैं ये घोड़ी एक दिन छीन कर ले जाऊंगा, या तो मुझे आप धन के बदले दे दो, अन्यथा मुझे बलपूर्वक छीनना भी आता है। तो देवली कहते हैं कि आप न तो आपको धन के बदले दूंगी, न आपको बल के बदले दूंगी, आपको जो करना है वो कर लेना, ये मेरी घोड़ी मैं किसी को नहीं दूंगी। अब जिंदराव खींची देवली से नाराज होता है और अपने साले पाबूजी से भी नाराज हो जाता है, और नाराज होकर चला गया कहां पर, जायल। जायल चला गया वापस। अब थोड़े दिनों के बाद में क्या है कि पाबूजी का है वो रिश्ता तय हो जाता है। पाबूजी का रिश्ता तय हो जाता है अमरकोट में। कहां पर? अमरकोट में। किसके साथ साहब? अमरकोट में सुप्यार दे के साथ। किसके साथ? सुप्यार दे, सुप्यार दे के साथ। सुप्यार दे जो आपके अमरकोट के सोडा राजपूत सूरजमल की बेटी थी, सुप्यार दे के साथ रिश्ता हो गया। तो अब पाबूजी है, वो पाबूजी है, पहले तो अपने जाइल के इस जागीरदार को निमंत्रण भेजते हैं कि आपको शादी में आना है, अपने बहनों को तो भाई निमंत्रण भेजेंगे। अब पाबूजी एक संदेशवाहक को जायल भेजते हैं और जायल जाकर संदेशवाहक कहता है कि आपके साले का है वो विवाह तय हो गया, आपको शादी में आना है। जायल का जागीरदार पहले ही पाबूजी से क्रोधित था, वो शादी में आने से इनकार कर देता है। अब पाबूजी इस देवली के पास आते हैं कि देवली मेरी शादी हो रही है और शादी में आपकी घोड़ी चाहिए मुझे। वैसे पाबूजी वचन सिद्ध पुरुष थे, तो देवली से कहा कि देवली मुझे आपकी ये सुंदर घोड़ी है केसर कालवी, वो घोड़ी चाहिए और मैं शादी के लिए जा रहा हूं। तो देवली चारणी कहती है कि पाबूजी मेरी घोड़ी दे, दे दूंगी आपको, लेकिन मेरे ऊपर, मेरी गायों पर कोई आक्रमण कर देगा तो पीछे से। भाई घोड़ी है, जब हिन आती है तो मुझे पता चल जाता है कि कोई आक्रमणकारी आ रहा है, लेकिन घोड़ी आप ले जा रहे हो तो मेरे ऊपर या मेरी गायों पर कोई आक्रमण कर देगा तो मुझे कौन बचाएगा, मेरी गायों को कौन बचाएगा? तो पाबूजी ने कहा कि देवली, चाहे तेरे ऊपर आक्रमण करे चाहे तेरी गायों पर आक्रमण करे, ये पाबू जिस हालत में जहां पर भी होगा, जैसे ये घोड़ी हिन आएगी, ये घोड़ी हिन आएगी, इस घोड़ी के हिन हिनाते ही मैं तुरंत समझ जाऊंगा कि आप पर कोई आपदा आई है, आप पर कोई विपत्ति आई है, और मैं तुरंत घोड़ी पर सवार होकर आपके पास आपकी रक्षा करने के लिए, आपकी गायों की रक्षा करने के लिए आ जाऊंगा। तो देवली ने कहा ठीक है पाबूजी, मैं ये घोड़ी आपको सौंप रही हूं, लेकिन देखना आप वचन का पालन करना अगर मेरे पर कोई विपत्ति आई। तो पाबूजी ने कहा कि ठीक है, मैं आपको वचन देता हूं कि आप पर विपदा आई तो मैं जरूर इस घोड़ी के हिन रहते ही मैं तुरंत किसी भी स्थिति में हो मैं आ जाऊंगा, चाहे मुझे मेरे फेरे बीच में छोड़कर आना पड़े। इस प्रकार का वचन लेकर देवली ये घोड़ी किसको दे देती है? पाबूजी को दे देती है। अब पाबूजी इस घोड़ी पर सवार होकर है, इस घोड़ी केसर कालवी घोड़ी पर सवार होकर कोलूमंड से है कहाँ जाते हैं? अमरकोट शादी के लिए आ जाते हैं। अमरकोट शादी के लिए आ जाते हैं और इधर पाबूजी का विवाह हो रहा है, शादी हो रही है। और उसी दिन, जिस दिन पाबूजी का विवाह हो रहा था, उसी दिन जायल का जागीरदार जिंदराव खींची है, वो है इस देवली चारणी से अपने अपमान का बदला लेने के लिए, जिस दिन पाबूजी की शादी हो रही थी उसी दिन देवली चारणी की गायों पर क्या कर देता है? आक्रमण कर देता है। और देवली की गायों पर आक्रमण करके इसकी गायों को ले जाता है देंचू गांव की तरफ। किधर ले जाता है? देंचू गांव। देंचू गांव किधर पड़ता है भाई? देंचू गांव पड़ता है जोधपुर में। देंचू गांव जोधपुर में इसकी गायों को ले जाता है और देवली से कहता है कि कह देना तेरे पाबू से कि देजा केसर कालवी घोड़ी और ले जा अपनी गाय। अगर वो केसर कालवी को जायल में बांध कर आ जाएगा तो तेरी गाय आ जाएगी, अन्यथा तेरी एक भी गाय नहीं आएगी। इस प्रकार के बोल मारकर है वो चला जाता है। अब इधर जैसे ही देंचू गांव में इसकी गायें लेकर ये जो आपका जागीरदार है वो जाता है, जैसे ही देवली की गायों पर आक्रमण होता है, जो इसकी घोड़ी थी देवली की, वो कहाँ आई हुई थी उस समय? अमरकोट में आई हुई थी पाबूजी को ब्याहने के लिए। और ये घोड़ी हिन आती है, घोड़ी हिन आती है। पाबूजी के चल रहे थे फेरे, क्या चल रहे थे? फेरे चल रहे थे। पाबूजी के फेरे चल रहे थे। पाबूजी अपने चौथे फेरे में लेते। पाबूजी का जब पहला फेरा चल रहा था उस समय घोड़ी हिन नहीं, तो पाबूजी समझ गए कि क्या है, घोड़ी हिन आ रही है, इसका मतलब देवली पर कोई विपत्ति आई है, तभी ये घोड़ी हिन आ रही है। तो पाबूजी समझ गए कि जल्दी जल्दी हम फेरे ले ले, लेकिन घोड़ी हिन नहीं, फिर नहीं जोर जोर से, और घोड़ी है वो अपने है स्थान से है वो भागने लगी, फिर भागने लगी। तो पाबूजी उस समय अपने चौथे फेरे में थे और कितने फेरे ले लेते? साढ़े तीन फेरे ले लिए।
अब पाबूजी साढ़े तीन फेरे ले लिए तो पाबूजी ने कहा कि अब मुझे जाना पड़ेगा, ये घोड़ी ही ना रही, इसका मतलब देवली पर आपत्ता आपत्ता या विपत्ता आई है और मुझे अब जाना पड़ेगा भाई, मैं वचनबद्ध हूं। तो पाबूजी के ससुर थे सूरजमल सोढा, उन्होंने कहा कि आप जामात जी आप इस समय कहां जा रहे हो, आप एक बार इसके साथ सुप्यारदे के साथ फेरे तो पूरे ले लो, फेरे पूरे ले लो, उसके बाद में आप गायों की रक्षा करने चले जाना। पाबूजी ने कहा कि नहीं, मैं वचनबद्ध हूं, मैं उस देवली को वचन दे चुका हूं कि मैं जिस स्थिति में होऊंगा उस स्थिति में ही आपकी घोड़ी अगर हिन आएगी तो मैं आपके पास आ जाऊंगा, तो अब मुझे जाना पड़ेगा साहब। अब पाबूजी का मतलब सूरजमल सोढा कहते कि रुक जाओ, अगर उसकी घोड़ी हिन आ रही है तो उसकी गायों पर अगर विपत्ति आई है, अगर उसकी गायें कोई ले भी गए हैं तो उसकी गायों के बदले मैं डबल गायें, दुगुनी गायें दे दूंगा अमरकोट से। पाबूजी कहते हैं बात गायों की नहीं है, बात रजपूती की है, बात वचन की है, मैंने वचन दिया है देवली को, तो अब मुझे जाना ही पड़ेगा। अब पाबूजी गठ जोड़ा तोड़ते हैं अपनी शादी का, बीच में गठ जोड़ा तोड़ते हैं फेरों के। चौथे फेरे में थे पाबूजी, सात फेरे होते थे, उसमें चौथे फेरे में थे, चौथा भी पूरा नहीं लिया, साढ़े तीन फेरा लिया। और अपनी इस प्यार दे से कहते हैं कि प्यार दे, I am coming soon, मैं वापस आऊंगा, मैं अभी गायों को बचाने के लिए जा रहा हूं। तो अब पाबूजी अपना गठ जोड़ा तोड़ते हैं और गायों को बचाने के लिए यहां से निकलेंगे अपने तीन चार साथियों के साथ, चांदा, डेमा, हरमल, सलजी, कईयों के साथ निकलते हैं और इस घोड़ी को बचाने के लिए देंचू गांव की तरफ, सॉरी इस इन गायों को बचाने के लिए, देवली की गायों को बचाने के लिए देंचू गांव की तरफ निकल जाते हैं। बारह सौ छिहत्तर ईस्वी में, बारह सौ छिहत्तर ईस्वी की घटना है और बारह सौ छिहत्तर ईस्वी में देवली चारणी की गायों की रक्षा के लिए अपने ही बहनोई जायल के जागीरदार जिंदराव खिंची के साथ पाबूजी का भयानक युद्ध होता है। और उस युद्ध में पाबूजी इस देवली की गायों की रक्षा करते करते लड़ाई के उसी लड़ाई में क्या हो जाते हैं, वीर गति को प्राप्त हो जाते हैं। इसके बाद में इस जिंदराव खिंची को है पाबूजी का एक भतीजा आएगा रूपनाथ जी, वो रूपनाथ जी इसको मारेगा और पाबूजी की हत्या का बदला लेगा, उसकी हम आगे चर्चा करेंगे। तो इस कहानी का क्या सार है? इस कहानी का यही सार है कि पाबूजी राठौड़ ने बारह सौ छिहत्तर ईस्वी में देवली चारणी की गायों की रक्षा अपने ही बहनोई जायल के जागीरदार जिंदराव खिंची से करते हुए देंचू गांव में उसके साथ युद्ध किया और वीरगति को प्राप्त हुए। जहां पर पाबूजी वीरगति को प्राप्त हुए देंचू गांव में उनकी क्या बनी है, समाधि बनी है। क्या बनी है, समाधि। तो देखो इसको हम लिखें तो कैसे लिखेंगे, पाबूजी ने बारह सौ छिहत्तर ईस्वी में, बारह सौ छिहत्तर ईस्वी में देवली चारणी की, देवली चारणी की गायों की रक्षा, गायों की रक्षा अपने बहनोई, अपने बहनोई जायल के जागीरदार, जायल पड़ता है नागौर में, जायल के जागीरदार जिंदराव खींची से करते हुए, जिंदराव खिंची से करते हुए, जिंदराव खिंची से करते हुए देंचू गांव जोधपुर में, देंचू गांव जोधपुर में उसके साथ युद्ध किया, युद्ध किया तथा वीर गति को प्राप्त हुए, तथा वीर गति को प्राप्त हुए। देंचू में उनकी समाधि बनी है, देंचू गांव में पाबूजी की समाधि बनी है, उनकी समाधि बनी है। ये तो हो गया इस कहानी का सार। ठीक साहब, इसके बाद में हम देखिए आगे, पाबूजी की समाधि कहाँ है? देंचू गांव में। अब पूछे पाबूजी का मुख्य मंदिर कहाँ है? पाबूजी का मुख्य मंदिर, तो पाबूजी का मुख्य मंदिर आपसे पूछे तो आपको बताना है कोलूमंड में। कहां पर है? कोलूमंड। कोलूमंड पड़ता है आपके जोधपुर। कोलूमंड जोधपुर में पाबूजी का मुख्य मंदिर, ध्यान रखना। यहां पर प्रतिवर्ष मेला कब भरता है? प्रतिवर्ष मेला भरता है आपके चैत्र अमावस्या को। कब आता है? चैत्र अमावस्या को। प्रतिवर्ष चैत्र अमावस्या को पाबूजी का मेला भरता है, ध्यान रखना। चैत्र अमावस्या को एक मेला हो रहा था आपके घोटिया अंबा मेला। घोटिया अंबा मेला चैत्र अमावस्या को बांसवाड़ा में लगता है। कहां लगता है? बांसवाड़ा में। ठीक है, इसके बाद में हम बात करें आगे, पाबूजी है, इनके सहयोगी कौन थे? इनके सहयोगी जो पाबूजी का सहयोग किया था जिन्होंने, और ये तीन चार आते हैं, चांदा, डेमा, चांदा, डेमा, हरमल, सलजी सोलंकी, ये आपके पाबूजी के सहयोगी थे, ठीक है ना, ठीक साहब। इसके बाद में पाबूजी का बोध चिन्ह, पाबूजी का बोध चिन्ह मतलब इनका प्रतीक चिन्ह क्या है, पाबूजी को कैसे दर्शाया गया है। तो पाबूजी को भाला लिए अश्वरोही योद्धा और बाईं तरफ झुकी हुई पगड़ी, इस प्रकार पाबूजी को दर्शाया गया है। भाला लिए अश्वरोही योद्धा, भाला लिए अश्वरोही योद्धा तथा बाईं तरफ झुकी पगड़ी, तथा बाईं तरफ झुकी पगड़ी, ये किसका बोध चिन्ह है? पाबूजी का। गोगा जी का बोध चिन्ह आगे आएगा, पत्थर पर सर्प की आकृति। तेजा जी का बोध चिन्ह आएगा, भाला लिए अश्वर योद्धा और जीभ पर सर्पदंशित। तीन लोक देवताओं की बोध चिन्ह, प्रतीक चिन्ह आपको याद करने, ठीक है। तो इनकी समाधि देंचू गांव में है, पाबूजी का मंदिर कोलूमंड में है, जहां पर मेला चैत्र अमावस्या को आता है। इनका एक छोटा सा मंदिर आहड़ उदयपुर में भी मिलता है आपको। और इनके सहयोगी चांदा, डेमा, हरमल, सलजी सोलंकी थे। जिस प्रकार रामदेव जी के रत्ना रायका, लखी बंजारा, हरजी भाटी थे। इनका प्रतीक चिन्ह, बोध चिन्ह क्या है पाबूजी का? भाला लिए अश्वरोही योद्धा और पाबूजी को बाईं तरफ झुकी हुई पगड़ी, इस प्रकार दर्शाया गया। <coughs> इसके बाद में देखिए पाबूजी है, ये पाबूजी है, ये राजस्थान में सर्वप्रथम ऊंट लेकर आए थे। सर्वप्रथम ऊंट लाने वाले देवता कौन थे? पाबूजी थे। ध्यान रखना, प्रश्न आया था अभी भी वर्तमान में एसआई में पूछा गया था, ग्राम सेवक में पूछा है कि राजस्थान में सर्वप्रथम ऊंट लाने वाले देवता कौन थे? सर्वप्रथम ऊंट कौन लेकर आए थे? पाबूजी लेकर आए थे। आपके श्रीलंका से ऊंट आए थे सिंध प्रांत में, और श्रीलंका से फिर सिंध प्रांत से आपके पाबूजी ले आए आपके हमारे। तो सबसे पहले ऊंट लाने वाले देवता है पाबूजी। और सर्वप्रथम ऊंट लाकर पाबूजी ने किस जाति को दिए? रायका या रेबारी जाति को। किसे दिए? रायका या रेबारी जाति को पाबूजी ने ऊंट लाकर दिए थे। अतः रायका या रेबारी जाति के आपसे आराध्य देव पूछे कि रायका या रेबारी जाति के आराध्य देव कौन से हैं, तो वो पाबूजी है। क्योंकि पाबूजी ने सबसे पहले ऊंट लाकर रायका और रेबारी जाति को ही दिए थे। अतः रायका या रेबारी जाति के पाबूजी आराध्य देव हो गए। हालांकि पाबूजी रायका या रेबारी के अलावा आपके थोरी जाति में पूजा जाते हैं। किसमें? थोरी जाति में पूजे जाते हैं। और आपके भीलों में भी पूजे जाते हैं। तो थोरी जाति में पूजे जाते हैं और भीलों में भी पाबूजी ही पूजे जाते हैं, आपको ध्यान रखना। इसके अलावा मुसलमानों में भी, मुसलमानों में आते हैं आपके मेहर जाति के मुसलमान। कौन आते हैं?
मेहर जाति के जो मुसलमान हैं, ये मेहर जाति के मुसलमान हैं, वो पाबू जी को पीर मानकर पूजते हैं। तो पाबू जी को पीर मानकर मुसलमानों की कौन सी जाति है पूजती है, वो है मेहर जाति। ये भी आपको ध्यान में रखना है, ठीक है ना। तो पाबू जी वैसे तो सबसे ज्यादा रायका या रेबारी जाति में पूजे गए हैं, ध्यान रखना। इस रायका या रेबारी जाति को कहते हैं ऊंट पालक जाति। राजस्थान में ऊंट पालक जाति किसे कहते हैं? रायका या रेबारी जाति को कहते हैं, जिसे सबसे पहले ऊंट लाकर दिए थे पाबू जी ने। और देखो हम देखते हैं जब ऊंट बीमार पड़ता है, ऊंट बीमार पड़ता है तो ऊंट के बीमार पड़ने पर है वो है इसी इन्हीं लोक देवता पाबू जी की फड़ का वाचन होता है। ऊंट के बीमार होने पर किस लोक देवता की फड़ का वाचन होता है? पाबू जी की फड़ का वाचन होता है। ऊंटों में उस समय एक रोग चलता था, सर्रा रोग। उस सर्रे रोग में क्या होता था कि ऊंट के मुंह में झाग आकर है वो बेहोश होकर गिर जाता और फिर उसकी मृत्यु हो जाती थी। तो फिर है ऊंटों के है सर्रे रोग के इलाज के लिए है पाबू जी ने आयुर्वेद विधि है उसका खोज किया था। अतः है ऊंटों के बीमार होने पर भी है आज भी है पाबू जी की ही फड़ का वाचन होता है। ये भी आपको ध्यान में रखना है, ठीक है ना। तो ऊंट के बीमार होने पर पाबू जी की फड़ का वाचन होता है। देखिए पाबू जी की जब फड़का वाचन होता है ना, तो इनकी फड़के वाचन में कौन सा वाद्य यंत्र बजता है? तो पाबू जी की फड़के वाचन में भी वही वाद्य यंत्र बजता है। उस वाद्य यंत्र का नाम है रावण हत्ता। कौन सा? रावण हत्ता। जो रामदेव जी की फड़के वाचन में बजता है वही पाबू जी की फड़के वाचन में ही है रावण हत्ता ही बजाया जाता है, ध्यान रखना। इसके अलावा सभी देवताओं में, सभी देवताओं में आपसे पूछे कि सबसे लोकप्रिय फड़ किस देवता की है, सभी लोक देवताओं में सबसे लोकप्रिय फड़ है वो है पाबू जी की फड़ को है सबसे लोकप्रिय माना गया, ध्यान रखना, ठीक है। हालांकि सबसे लंबी सबसे बड़ी फड़ है वो आगे देवनारायण जी की आएगी आपकी, लेकिन सबसे लोकप्रिय फड़ किसकी है वो पाबू जी के, ध्यान रखना। इसके अलावा पाबूजी ध्यान रखना आप है वो पाबूजी थोरी जाति के उद्धारक माने गए हैं। किसके? थोरी जाति के उद्धारक देवता कौन है? वो है पाबूजी है। थोरी जाति के उद्धारक देवता पाबूजी, मतलब सात थोरी भाई थे और उन सात थोरी भाइयों की पाबूजी ने एक गुजरात का शासक था अन्ना बघेला, उस अन्ना बघेला से है पाबूजी ने उन सात थोरी भाइयों की रक्षा की थी और थोरी भाइयों की रक्षा की थी। अतः थोरी जाति के उद्धारक कौन हो गए? आपके हैं पाबूजी हो गए। और थोरी जाति है दोस्तों पाबूजी की याद में पाबू धणी की वाचना का यश गाती है। क्या गाती है? पाबू धणी की वाचना का यश गाती है। देखिए आगे देखेंगे, यानी सर्वप्रथम ऊंट लाए कौन? पाबूजी लाए थे। पाबूजी ऊंट लाए थे श्रीलंका सिंध प्रांत से। और ऊंट लाकर किसको दिए पाबूजी ने? रायका रेबारी जाति को, जिसे ऊंट पालक जाति कहते हैं। अतः रायका रेबारी जाति के आराध्य देव कौन हो गए? पाबूजी। पाबूजी रायका रेबारी के अलावा भी किसमें पूजे जाते हैं? थोरी जाति में, भीलों में पूजे जाते हैं। मेहर जाति के मुसलमान हैं, वो पाबूजी को पीर मानकर पूजते हैं। ऊंट के बीमार होने पर किसकी फड़का वाचन होता है? पाबूजी की फड़का वाचन। और पाबूजी की फड़का वाचन है वो ज्यादातर नायक या थोरी बोपे करते हैं। कौन करते हैं दोस्तों? इनकी फड़का वाचन ज्यादातर नायक या थोरी बोपे हैं, वो इनकी फड़का वाचन करते हैं। और फड़के वाचन में क्या बजाते हैं? रावण हत्ता बजाते हैं, जिसमें नौ तार होते हैं। सभी देवताओं में सबसे लोकप्रिय फड़ पाबूजी की है। और थोरी जाति का उद्धार किया था, सात थोरी भाइयों का उद्धार किया था गुजरात के अन्ना बघेला से। अतः थोरी जाति पाबू धणी की वाचना का यश गाती है। थोरी जाति के उद्धारक देवता है पाबूजी। देखो जो थोरी जाति है ना दोस्तों, ये थोरी जाति है वो पाबू धणी की वाचना का यश गाती है। थोरी जाति पाबू धणी री वाचना का क्या गाती है? पाबू धणी री वाचना का यश गाती है। पाबू धणी री वाचना का यश गाते समय जो थोरी जाति है दोस्तों, ये थोरी जाति पाबू धणी री वाचना के यश में क्या बजाती है दोस्तों? सारंगी बजाती है। क्या बजाती है दोस्तों? सारंगी वाद्य यंत्र है दोस्तों, जिसमें 27 तार होते हैं। इस सारंगी वाद्य यंत्र को है दोस्तों है थोरी जाति पाबू धणी की वाचना के यश में बजाती है। ये आपको ध्यान में रखना है। देखिए दोस्तों, पाबूजी है, पाबूजी के पवाड़े गाए जाते हैं। क्या गाए जाते हैं? पवाड़े गाए जाते हैं। पवाड़े क्या होते हैं दोस्तों? किसी भी महापुरुष की जो जीवनी है, उस वीर गाथा है, उस वीर गाथाओं को है दोहों के रूप में है, उस वीर गाथा को गानों के रूप में गाया जाता है। तो किसी भी महापुरुष की जीवनी को या उसकी वीर गाथा को, उस वीर गाथा को है दोहों के रूप में, गानों के रूप में गाया जाता है, उसे कहते हैं पवाड़े। और पाबूजी के पवाड़े, <coughs> इसका अर्थ क्या हो गया? किसी महापुरुष की, महापुरुष की वीर गाथा को गाना, वीर गाथा का वर्णन करना पवाड़े कहलाते हैं। पवाड़ों में किसी महापुरुष की वीर गाथा का वर्णन होता है। और पाबूजी के पवाड़े गाते समय, पाबूजी के पवाड़े गाते समय कौन सा वाद्य यंत्र बजता है? प्रश्न पूछा जा चुका है। प्रश्न पूछा जा चुका है कि पाबूजी के पवाड़े या पाबूजी के पावड़े गाते समय कौन सा वाद्य यंत्र बजाया जाता है दोस्तों? माठ वाद्य यंत्र बजाया जाता है। माठ वाद्य यंत्र है वो आपके एक ताल या अवनद वाद्य यंत्र है जो मिट्टी से बना होता है, वो एक घड़े नुमा आकार का वाद्य यंत्र होता है और उस मिट्टी से बने पात्र, पात्र पर, उस मिट्टी के पात्र पर चमड़ा मंडकर इसका निर्माण होता है। अतः ये ताल या अवनद श्रेणी का वाद्य यंत्र हो गया। और माठ वाद्य यंत्र पाबूजी के पावड़ों में बजाया जाता है। प्रश्न पूछा जा चुका है। तो पाबूजी के संदर्भ में वैसे तीन वाद्य यंत्र आ गए। तीन क्या आ गए?
हमने पढ़ा कि पाबू जी की फड़का वाचन होता है, नायक या थोड़ी बोपे करते हैं, उस फड़के वाचन में तो रावण हत्ता बजता है। क्या बजता है? रावण हत्ता। हमने पढ़ा कि पाबू जी की याद में पाबू धनी की वाचना का यश कौन गाती है? थोरी जाति। थोरी जाति पाबू धनी की वाचना का यश गाती है। उस समय तो कौन सा वाद्य यंत्र है? सारंगी वाद्य यंत्र है। पाबू जी की फड़ में रावण हत्ता पड़ा था, जबकि पाबू जी के पावड़े गाते समय, वर्तमान में यह पूछता है पाबू जी के पावड़े गाते समय क्या बजता है दोस्तों? माठ बजता है। क्या बजता है? माठ बजता है। ठीक है। इसके बाद में देखिए दोस्तों, पाबू जी है, <coughs> पाबू जी की याद में, पाबू जी की याद में मारवाड़ जोधपुर में एक नृत्य भी होता है। प्रश्न पूछा जा चुका है। पाबू जी की याद में मारवाड़ जोधपुर में कौन सा नृत्य होता है? थाली नृत्य होता है। कौन सा होता है? थाली नृत्य, जो सिर्फ थाली बजाकर किया जाता है उसे थाली नृत्य कहते हैं। तो पाबू जी की याद में मारवाड़ में थाली नृत्य होता है। प्रश्न पूछा जा चुका है किस लोक देवता की आराधना में थाली नृत्य होता है? थाली नृत्य पाबू जी की याद में होता है। तेजा नृत्य तेजा जी की याद में, गोगा नृत्य गोगा जी की याद में। लेकिन थाली नृत्य है वो मारवाड़ में किसकी याद में होता है? पाबू जी की याद में होता है। पाबू जी की याद में होता है, ध्यान रखना दोस्तों। नेक्स्ट हम बात करें दोस्तों, पाबू जी है, इन पाबू जी के जीवन पर, इनकी जीवन पर प्रकाश डालने के लिए एक ग्रंथ लिखा गया। बार बार परीक्षा में पूछा गया है, पाबू जी के जीवन पर है वो एक ग्रंथ लिखा गया। पाबू जी के जीवन पर एक ग्रंथ लिखा गया, उस ग्रंथ का नाम है दोस्तों पाबू प्रकाश ग्रंथ। कौन सा? पाबू प्रकाश ग्रंथ है। ये पाबू जी के जीवन पर लिखा गया दोस्तों। और पाबू प्रकाश ग्रंथ की रचना किसने की? पाबू प्रकाश ग्रंथ की रचना दोस्तों ओसिया मोड जी ने की। किसने की थी? ओसिया मोड जी ने। पाबू प्रकाश ग्रंथ की रचना किसने की थी? ओसिया मोड जी ने की थी। जबकि पाबू जी रा छंद किसने लिखा? पाबू जी रा छंद बिट्ठू मेहा ने लिखा। किसने लिखा? पाबू जी रा छंद बिट्ठू मेहा ने लिखा था। ध्यान रखना भाई, ठीक है। तो आपके ये प्रश्न पूछा जा चुका है, पाबू प्रकाश ग्रंथ किसने लिखा था? आपके ओसिया मोड़ जी ने। तो थोरी जाति पाबू धनी की वाचना में सारंगी बजाती है, पाबू जी के पवाड़े गाते समय माठ वाद्य यंत्र बजता है। मारवाड़ जोधपुर में इनकी याद में थाली नृत्य होता है पाबू जी की याद में। पाबू जी के जीवन पर पाबू प्रकाश ग्रंथ की रचना दोस्तों ओसिया मोड़ जी ने की, और पाबू जी रा छंद है वो आपके बिट्टू मेहा ने लिखा था। तो ये आपके पाबू जी पढ़े हैं दोस्तों, हमने देख लो, देखना चाहो तो एक बार आपके पाबू जी के बारे में उपनाम देखिए, गोरक्षक देवता, ऊंटों के देवता, प्लेग रक्षक, हाड़ पाड़ के देवता। जन्म बारह सौ उनचालीस कोलूमंड जोधपुर में।
अवतार लक्ष्मण के, राव सिया के वंशज धांधल जी राठौड़ इनके पिता थे। माता का नाम क्या था? कमला दे। पत्नी सुप्यार दे फूलम दे, अमरकोट के सोडा राजपूत सूरज सिंह की बेटी थी दोस्तों। इसके बाद में आपने देखा है कि पाबू जी ने बारह सौ छिहत्तर ईस्वी में देवली चारणी की गायों की रक्षा अपने बहनोई जायल के जागीरदार जिंदराव खिंची से करते हुए देंचू गांव जोधपुर में युद्ध किया और फिर वीरगति को प्राप्त हो गई। देंचू में उनकी समाधि बनी है, उनका मंदिर कोलूमंड में है, वहां पर मेला चैत्र अमावस्या को बढ़ता है। जात इनके सहयोगी चांदा, डेमा, हरमल, सलजी सोलंकी वो इनके सहयोगी थे। पाबू जी का बोध चिन्ह भाला लिए अश्वरोही योद्धा और बाईं तरफ झुकी पगड़ी। इसके बाद में इन्होंने सबसे पहले राजस्थान में ऊंट लेकर आए थे पाबू जी। रायका रेबारी जाति को दिए, जो ऊंट पालक जाति कहलाती है। रायका रेबारी के आराध्य देव पाबू जी है। भीलों में पूजे जाते हैं, थोरी जाति पूजती है, मेहर जाति के मुसलमान पूजते हैं पाबू जी को पीर मानकर। ऊंट के बीमार होने पर पाबू जी की फड़ का वाचन करते हैं नायक या थोरी बोपे। रावण वाद्य यंत्र बजाते हैं। सभी देवताओं में सबसे लोकप्रिय फड़ है। थोरी जाति का उद्धार किया था, अतः थोरी जाति के उद्धारक देवता हो गए पाबू जी। पाबू धणी की वाचना का यश गाती है थोरी जाति तो सारंगी बजाती है। पाबू जी के पवाड़े गाते समय, इनकी वीर गाथा गाते समय माठ वाद्य यंत्र बजाया जाता है। मारवाड़ जोधपुर में इनकी याद में थाली नृत्य होता है पाबू जी की याद में। पाबू जी के जीवन पर पाबू प्रकाश ग्रंथ की रचना दोस्तों किसने की? ओस या मोड़ जी ने प्रश्न पूछा गया है। पाबू जी रा छंद बिट्टू मेहा ने लिखा था दोस्तों। ये होते हैं लोक देवता पाबू जी राठौड़। बोलिए पाबू जी राठौड़ की जय हो।